गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं वॉइस के बारे में। You all know that voice जो है दो प्रकार की होती है, Active Voice और पैसिव वॉइस। तो शुरू करने से पहले हम ये जान लेते हैं कि आखिर Active Voice और पैसिव वॉइस होती क्या है। तो सुन लीजिए, Active Voice वो होती है जिसमें सब्जेक्ट को जो है प्रधानता दी जाती है और पैसिव वॉइस में ऑब्जेक्ट को प्रधानता दी जाती है। थोड़ा समझ कम आया होगा, थोड़ी सी और डिटेल ले लेते हैं। Active Voice में हमारा सब्जेक्ट जो है वो डूअर होता है और पैसिव वॉइस में हमारा सब्जेक्ट रिसीवर होता है। याद रखिएगा, बड़ा सिंपल सा लॉजिक है। आज मैं आपको बताने वाला हूं Active Voice से पैसिव वॉइस में बदलने के नियम और तरीके और सारे एग्जाम्पल्स। लेकिन आपने कभी ये सोचा है कि एक्टिव से पैसिव वॉइस में चेंज क्यों करते हैं, क्या जरूरत पड़ रही है चेंज करने की? तो मैं आपको बताने वाला हूं, सुन लीजिए। Active Voice में आप सभी को पता है कि सब्जेक्ट पर स्ट्रेस दिया जाता है और पैसिव वॉइस में ऑब्जेक्ट पर स्ट्रेस दिया जाता है। तो सिंपली जवाब आपके पास होना चाहिए स्ट्रेस को चेंज करने के लिए। फिर से सुन लीजिए, स्ट्रेस को चेंज करने के लिए हम एक्टिव से पैसिव वॉइस बनाते हैं। एक बात आप सभी जानते होंगे कि जब हम एक्टिव से पैसिव वॉइस में सेंटेंस को चेंज करते हैं तो उसका ना तो मीनिंग चेंज होता है और ना ही उसका टेंस चेंज होता है, सिर्फ कहने का तरीका बदल जाता है। ठीक है, सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक्टिव से पैसिव वॉइस बनाने के लिए नियमों के चक्कर में ना उलझाते हुए बड़े सिंपल तरीके से बताऊंगा कि आपको क्या करना है, रटना कुछ नहीं है। थोड़ा सा एग्जाम्पल से हम समझते हैं। जैसे हम कहें कि मैं एक आम खाता हूं, ठीक है, तो ये Active Voice हो गया। क्यों? क्योंकि स्ट्रेस मुझ पर है, मीन्स सारा फोकस मेरे ऊपर है। अभी इसको हम अगर पैसिव वॉइस बनाएं तो ऐसे हो जाएगा कि आम को मेरे द्वारा खाया जाता है। बात वही है, सिर्फ स्ट्रेस चेंज कर दिया। ठीक है, जैसे हम कहें कि सुहानी एक गाना गाती है, तो हम इसी बात को ऐसे भी कह सकते हैं कि एक गाना गाया जाता है सुहानी के द्वारा। जो Active Voice होती है उसमें सिंग का मीन्स होता है गाना गाना, और इज संग जो पैसिव वॉइस आपका होगा उसका मीन्स होता है गाना गाया जाना। ठीक है, आपको समझ आ रहा होगा। It means simply आप कह सकते हो कि Active Voice में सब्जेक्ट डूअर होता है, मीन्स करने वाला, और पैसिव वॉइस में आपका सब्जेक्ट जो है वो रिसीवर होता है। सो फ्रेंड्स, अब हम बात करने वाले हैं एक्टिव से पैसिव वॉइस में बदलने के लिए कुछ जरूरी जो बिंदु होते हैं, पॉइंट्स होते हैं, उनके बारे में। लेकिन उससे पहले मैं एक बात आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप टेंस आइडेंटिफाई कर सकते हो तो आपको पैसिव वॉइस बनाने से कोई भी नहीं रोक सकता। बहुत इजीली आप पैसिव वॉइस बना लोगे।
कैसे बना लोगे वो आपको आगे पता लग जाएगा। लेकिन अगर आप टेंस आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हो तो आपको थोड़ी प्रॉब्लम जरूर होगी। ठीक है, चलिए इसमें दो तीन पॉइंट जरूरी है, उनके बारे में बात कर लेते हैं। पहला पॉइंट आपका है कि आपको सब्जेक्टिव केस और ऑब्जेक्टिव केस के बारे में मालूम होना चाहिए। जैसे आई का सब्जेक्ट आई होता है और इसका ऑब्जेक्ट मी होता है, यू का सब्जेक्ट यू ही होता है और इसका ऑब्जेक्टिव केस यू होता है। ठीक है, इसी तरीके से ही, सी, इट, दे ये सारे सब्जेक्टिव केस हैं और इनके ऑब्जेक्टिव केस होते हैं हिम, हर, देम, इट, इस तरीके से। तो इस तरह से आपको सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस की नॉलेज होनी चाहिए। आई होप वो आपको होगी भी। अब बात करते हैं थोड़ी सी टेंस के बारे में। आपको पता है कि टेंस जो है बारह होते हैं और बारह टेंस में से सिर्फ आठ टेंस की पैसिव वॉइस बनती है। जिन चार टेंस की पैसिव वॉइस नहीं बनती वे इस प्रकार हैं। नंबर एक प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, नंबर दो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, नंबर तीन फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस और नंबर चार फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस। ठीक है, इन चारों टेंस की पैसिव वॉइस नहीं बनती। अब बात कर लेते हैं जनरल रूल्स के बारे में। सबसे पहले हम ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाते हैं, उसके बाद उचित हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करते हैं, फिर वी थ्री का प्रयोग करते हैं और फिर बाई प्लस ऑब्जेक्ट का प्रयोग करते हैं। ये आपके जनरल रूल्स हैं। ठीक है, एक बात जरूर याद रखिए,
हेल्पिंग वर्ब के साथ जो प्रयोग होगी वो बी की फॉर्म होगी।
और बी की कौन सी फॉर्म होगी वही टेंस। अगर आपका प्रेजेंट टेंस है तो बी की भी प्रेजेंट की ही फॉर्म उसमें आपको अप्लाई करनी पड़ेगी। बी की फॉर्म के बारे में आपको मालूम होना जरूरी है। बी की फॉर्म कौन कौन सी होती है? इज, आर, एम, बी है ना, वॉज, वर, बीइंग और बीन। ये आपकी आठ जो है बी की फॉर्म्स होती हैं। बस अब एग्जाम्पल शुरू ही करने वाले हैं, लेकिन मैं एक छोटी सी बात आपको बहुत प्यारी सी बात बताना चाहूँगा कि अगर कोई आपसे पूछने लगे कि पैसिव वॉइस किसे कहते हैं तो आप बता दोगे जिसमें ऑब्जेक्ट को प्रधानता दी जाती है, या आप बता सकते हो कि जिसमें सब्जेक्ट रिसीवर होता है। लेकिन कोई आपसे पूछने लगे कि आपके सामने लिखा हुआ है सेंटेंस अंग्रेजी में, तो आप कैसे पहचानोगे कि इसमें सब्जेक्ट रिसीवर है या फिर सब्जेक्ट डूअर है, कैसे पहचानोगे? मीन्स आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि ये सब्जेक्ट सेंटेंस जो है पैसिव वॉइस का है या एक्टिव वॉइस का है? तो याद रखिएगा, जिंदगी भर याद रहेगा, बहुत आसान है। Be plus V three, I repeat, be plus V three जहां होगा, दुनिया का कोई भी सेंटेंस हो, दुनिया का कोई भी वो सेंटेंस हो, वो हमेशा पैसिव वॉइस होगी, बी प्लस वी थ्री। चलिए एग्जाम्पल शुरू करते हैं, ठीक है, आइए। सो फ्रेंड्स, आपको बिल्कुल भी एक भी रूल याद करने की जरूरत नहीं है कि ये टेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट में हेल्पिंग वर्ब क्या होगी, पास्ट में कौन सी होगी, फ्यूचर इंडेफिनिट में कौन सी होगी, कुछ भी आपको मेमोराइज करने की जरूरत नहीं है। आपको सिर्फ ये बेसिक चीजें मालूम होनी चाहिए। जैसे बी की फॉर्म्स आपको पता है, इज आर एम होती है और बी होती है, वॉज वर बीइंग और बीन, ये सारी बी की फॉर्म्स होती हैं, ये तो आपको मालूम ही होगा। बी की फॉर्म्स जो है आठ हो गई पूरी। हम जब चेंज करते हैं, हमारे सामान्य नियम होते हैं, ऑब्जेक्ट को हम सब्जेक्ट बनाते हैं और बीच में जो प्रोसीजर होता है उसके बाद बाय प्लस ऑब्जेक्ट रखते हैं जनरली। उसके बाद वी थ्री प्रयोग करते हैं, ठीक है। नंबर चार जो है, जो भी हेल्पिंग और आपके वाक्य में होगी उसको रखते हैं और बी की फॉर्म को टेंस के अनुसार हम यूज करते हैं, ठीक है। अब देखिए कैसे यूज करेंगे हम इनको। मैंने कुछ एग्जांपल्स लिखे हुए हैं, आपको बिल्कुल भी मालूम नहीं है कि इनमें रूल कौन सा यूज होगा, डोंट वरी, बस आपको टेंस आइडेंटिफाई करने आने चाहिए। अगर आप टेंस आइडेंटिफाई कर सकते हो तो बहुत ईजी है सब कुछ। देख लीजिए जरा, पहला सेंटेंस है तनु सिंग्स अ सॉन्ग। इसकी हिंदी क्या है हमें नहीं पता, कौन से टेंस का है ये मालूम होगा तो सारा काम आसान हो जाएगा। कैसे होगा देखिए, सबसे पहले सेंटेंस की पूंछ पकड़ी, मीन्स ऑब्जेक्ट को उठाया, ऑब्जेक्ट उठाया आपका क्या है इसमें ऑब्जेक्ट ए सॉन्ग, ठीक है। उसके बाद बीच में क्या आएगा अभी छोड़ दीजिए उसको, हमने रखा क्या बाई प्लस ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या है तनु नेम है तो ये ऐसे ही रह जाएगा तनु। अब ध्यान से देखिए वी थ्री का हम प्रयोग करेंगे। वी थ्री क्या है सिंग्स, सिंग्स की थर्ड फॉर्म क्या होती है संग होता है, ठीक है। अब यहां मैंने लिखा हुआ है जो भी आपकी हेल्पिंग वर्ब हो वो यहां पे रख दो। हेल्पिंग वर्ब दिख रही है किसी को? नहीं दिख रही है तो हेल्पिंग वर्ब हम नहीं रखेंगे। अब बात आई कि यहाँ पे बी की फॉर्म रखनी है, बी की फॉर्म कौन सी रखेंगे वो हमें टेंस आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। आपने देखा इसमें एस ई आई एस लगा हुआ है और एस ई आई एस सिर्फ प्रेजेंट इंडेफिनिट में लगता है। अब प्रेजेंट टेंस में हम क्या रखेंगे देखिए जरा, बीन तो थर्ड फॉर्म होती है, नहीं रख सकते। ये कौन सी फॉर्म होती है आईएनजी फॉर्म होती है, ये भी नहीं रख सकते। वॉज वर तो हम कतई नहीं रख सकते। अब बचा इज आर एम और बी, आपको मालूम है कि बी भी नहीं रखा जाएगा। अब बचे इज आर एम. अब देखिए अ सॉन्ग के साथ आप आर रखोगे, नहीं रखा जाएगा, एम रखोगे, नहीं रखा जाएगा, क्या बच गया इज बच गया सिंपली।
इस तरीके से लॉजिकल तरीके से समझो, रटना कुछ नहीं है। अब यहाँ पे आपने इज़ रखा था तो ये सेंटेंस आपका कंप्लीट हो गया। A song is sung by Tanu. Tanu एक गीत गाती है और हमने इसी बात को ऐसे थोड़ा मॉडिफाई कर दिया कि एक गीत तनु के द्वारा गाया जाता है, ठीक है। गाती है मीन्स सब्जेक्ट डूअर है और गाया जाता है मीन्स सब्जेक्ट रिसीवर है। बात वही है, सिर्फ कहने का जो तरीका है वो चेंज कर दिया, स्ट्रेस जो है वो चेंज कर दिया। नेक्स्ट सेंटेंस है कयूम जी लाइक्स मिस शाइस्ता। शाइस्ता जी को पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा करते हैं। देखिए अब सबसे पहले ऑब्जेक्ट उठाया हमने, ऑब्जेक्ट क्या है आपका, मिस शाइस्ता। उसके बाद हम बीच में क्या रखेंगे उसको भी लीव कर दीजिए, सिर्फ हमने रखना है बाय प्लस ऑब्जेक्ट, बाय और प्लस हमारा सब्जेक्ट कयूम जी है तो ये ऑब्जेक्ट बन जाएगा, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, हमने लिखा है कि जो भी हेल्पिंग वर्ब आपकी हो वो रख दो यहाँ पे। हेल्पिंग वर्ब दिख रही है, नहीं दिख रही है तो छोड़ दीजिए। अब इसके बाद आया लाइक, इसकी थर्ड फॉर्म हो जाएगी आपकी लाइक्ड, ठीक है। अब यहाँ पे क्या रखा जाएगा, ये वाली बात मायने करती है। अब देखिए ध्यान से, एस लगा हुआ है और एस केवल प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में लगता है। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में लगा हुआ है, इट मीन्स वॉज वर तो नहीं आना, बीइंग भी नहीं आना, बीन भी नहीं आना। क्यों नहीं आना? क्योंकि ये पास्ट के लिए होता है, ये कॉन्टिन्यूअस के लिए होता है, ये थर्ड फॉर्म है, तो इनमें से कुछ आएगा। अब बी भी नहीं आता प्रेजेंट में, इज आर में से कुछ आएगा। अब मिस शाइस्ता एक क्वेश्चन है तो क्या आ जाएगा, इज आ जाएगा। सिंपली लॉजिकल वे में समझो, बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, Iqra is singing a song. Iqra एक गाना गा रही है, अच्छी गायिका है, अच्छा गाती है गुड़िया। चलिए सबसे पहले हमने ऑब्जेक्ट को उठाया, ऑब्जेक्ट था आपका ये सॉन्ग, ये बन गया आपका सब्जेक्ट। उसके बाद फिर से देखिए, हम यहाँ पे कुछ नहीं रखेंगे, हमें कुछ नहीं देखना है। हमने सब्जेक्ट को उठाया और इसको लास्ट में ले गए, बाय इकरा, ठीक है। अब क्या करना है, उसके बाद हमने कहा था कि अगर कोई हेल्पिंग वर्ब दी हुई है, उससे पहले थोड़ा देख लीजिए, वी थ्री रख लीजिए पहले एक बार। सिंगिंग है, सिंग की थर्ड फॉर्म संग होती है। अब हमने कहा था कि जो भी हेल्पिंग हेल्पिंग वर्ब आपकी दी गई हो उसी को रख लीजिए, ये रख लिया जी इज. अब यहाँ पे कौन सी फॉर्म आएगी बी की, वो देखना पड़ेगा जी। कौन सा टेंस है, कॉन्टिन्यूअस टेंस है, यानी कि बी की कॉन्टिन्यूअस ही फॉर्म आएगी। अब कॉन्टिन्यूअस फॉर्म कौन सी है देखिए जरा, सिंपली दिख रहा है बीइंग है, वो रख दीजिए।
आई होप आपको समझ आ रहा होगा। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, Suhani has played chess. Suhani शतरंज खेल चुकी है। वही तरीका सेम, ऑब्जेक्ट को उठाया सबसे पहले, सेंटेंस की पूंछ पकड़ी तो ये आ गया आपका चेस। ये क्या है, इसके साथ क्या आएगा वो भी छोड़ दीजिए। सबसे पहले रखो बाई प्लस ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या है हमारा, सब्जेक्ट सुहानी है तो ये ऑब्जेक्ट बन जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आपकी वी थ्री दी गई है तो उसको लिख लीजिए प्लेड, ठीक है। हैज दिया हुआ है मीन्स हेल्पिंग वर्ब है, उसको रख लीजिए। यहाँ पे एक बात आपको ध्यान देनी है, हेल्पिंग वर्ब अगर दी गई है, हैज है, इट मीन्स हैव भी हो सकता है। अगर हमारा सब्जेक्ट बहुवचन होता तो हैव भी आ सकता था, ये आपको ध्यान रखना है। हैज हो गया। अब यहाँ पे बी की फॉर्म आएगी, कौन सी फॉर्म आएगी, बड़ा इजी है, आपको पता लग गया कि ये था आपका present perfect, has plus V three present perfect है। अब प्रेजेंट परफेक्ट है तो थर्ड फॉर्म देखेगा, थर्ड फॉर्म सीधी ये दिखी आपको, बीन, ये लिख दीजिए यहाँ पे। बहुत आसान है लेकिन समझने वालों के लिए। कल्लू लव्ड बिल्लो, कल्लू बिल्लो से प्रेम करता था, वही तरीका है। ऑब्जेक्ट उठाइए बिल्लो, उसके बाद आपका सब्जेक्ट जो है ये बन जाएगा आपका ऑब्जेक्ट बाई कल्लू। तरीका सेम है, वो आपकी थर्ड फॉर्म लिख दीजिए लव्ड। उसके बाद यहाँ क्या आएगा, आपकी हेल्पिंग वर्ब रखी हो तो वो रख दीजिए। हेल्पिंग वर्ब आपको नहीं दिख रही है तो अब क्या करोगे, अब आपको करना है कि जो आपका टेंस है, आपने देखा कौन सा है, सेकंड फॉर्म दी गई है। क्यों है सेकंड फॉर्म ये, याद रखना दुनिया का ऐसा कोई भी टेंस नहीं है जिसमें आपकी थर्ड फॉर्म सब्जेक्ट के तुरंत बाद आ जाए, ठीक है, इसीलिए सेकंड फॉर्म है। इट मींस पास्ट इंडेफिनिट है, और पास्ट में कौन यूज होगा, ये तो नहीं आ सकते, ये भी नहीं आ सकते पास्ट में, ये आएगा पास्ट इंडेफिनिट में वॉज या वर। बिल्लो के साथ क्या आएगा, वर नहीं जी, वॉज आएगा। आई नो आप भी ठीक बता रहे थे, वॉज ही आएगा। तो ये हो गया Billo was loved by Kallu. I hope आपके लिए काफी इजी हो गया होगा। और एग्जांपल्स देख लेते हैं, अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। चलिए कुछ और एग्जांपल्स देख लेते हैं। सेंटेंस है he was eating an apple. अब आपने देखा ये सेंटेंस है he was eating an apple, तो सबसे पहले ऑब्जेक्ट उठाएँगे एन एप्पल। उसके बाद वही तरीका है, अपने अकॉर्डिंग हम देखते रहेंगे क्या आएगा क्या नहीं आएगा। आपने देखा कॉन्टिन्यूअस टेंस है तो जो हेल्पिंग वर्ब है उसी को रख दीजिए। एन एप्पल के साथ आएगा वॉज, तो वॉज। उसके बाद देखिए कॉन्टिन्यूअस टेंस है तो बी की फॉर्म इसके साथ ऐड हो जाएगी बीइंग, वर्ब की third form eaten, an apple was being eaten और बाई, जी हाँ, ही का हो जाएगा हिम।
नेक्स्ट सेंटेंस है you will play a match, you will play a match. तो a match will be played by you, क्योंकि यू का ऑब्जेक्टिव केस भी यू ही होता है। They
Have broken.
द रूल्स, तो the rules have been broken by them, ठीक है। Sifu does not draw a painting, तो अ पेंटिंग इज नॉट, इस बार नेगेटिव सेंटेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट का, तो इज नॉट हो जाएगा। A painting is not drawn by Sifu. और देख लीजिए, had you stolen my pen, तो हैड इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, इंट्रोगेटिव तरीके से ही बनाएंगे। अगर आपके सामने सेंटेंस अफर्मेटिव है तो उसको अफर्मेटिव तरीके से बनाएंगे, नेगेटिव है तो उसको नेगेटिव तरीके से बनाएंगे, और इंट्रोगेटिव सेंटेंस आपके सामने है तो उसको इंट्रोगेटिव तरीके से ही बनाएंगे, ठीक है। तो हैड माई पेन, उसके बाद देखिए बीन आ जाएगा, बीन स्टोलन बाय यू। अब देखिए सेंटेंस हु वाले सेंटेंसेज, अगर आपके सेंटेंस में हु आया हुआ है तो उसका स्ट्रक्चर पैसिव वॉइस में थोड़ा अलग होता है। कैसे होता है देखिए जरा, हु बीट्स यू, आपने पहचान लिया एस सी एस लगा हुआ है, इट मीन्स ये प्रेजेंट इंडेफिनिट को शो कर रहा है। तो हु वाले सेंटेंस में सबसे पहले लगाएंगे बाय होम, ठीक है। उसके बाद जो आपका नया सब्जेक्ट बनने वाला है उसके अकॉर्डिंग आएगी आपकी हेल्पिंग वर्ब। आपको पता लग गया कि प्रेजेंट इंडेफिनिट में आपका इज आर एम आता है, और यू के अकॉर्डिंग आएगा आर, बाय होम आर, क्योंकि बहुवचन है तो बाय होम आर यू, और वर्ब की third form beaten, by whom are you beaten. एक सेंटेंस और देखिए, हु टीचेस यू इंग्लिश, तो by whom are you taught English. इसी सेंटेंस को आप ऐसे भी बना सकते हो, by whom is English taught to you. और सेंटेंस देखिए, हु इज कॉलिंग यू, तो by whom are you being called. Who is watching TV, तो by whom is TV being watched. ऐसे ही बहुत सारे सेंटेंस से आप प्रैक्टिस कर सकते हो। और एग्जाम्पल्स आपको दिए गए हैं, समझ लीजिए। कुछ पॉइंट्स टेंस से संबंधित अभी बाकी हैं, उसको हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। आई होप आपको मजा आया होगा और समझ भी आ गया होगा। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में एक नए तरीके के साथ। तब तक take care and keep smiling.